नमस्कार बच्चों। बच्चों, आज हम पाठ नंबर पंद्रह, होली के रंग हज़ार, भाषा अभ्यास का हम कार्य करेंगे। पिछले वीडियो में हमने सब भाषा अभ्यास के हमने प्रश्न किए थे कि सही हमने जो प्रश्नों को समझा था और जिसको हमने किया था, वो था कि सही शब्दों का घेरा लगाइए। फिर उसके बाद हमने विशेषण शब्द छांट कर लिखने थे, जो कि पाठ के आधार पर थे, उनको किया। फिर हमने काल के बारे में जाना कि कौन सा वाक्य में कौन से काल का प्रयोग किया गया। फिर उसके बाद हमने दो दो वाक्य जो है काम उसी के आधार पर हमने कि कौन सा काम हो रहा है, कौन सा हो चुका है, कौन सा काम होगा, उसके आधार पर हमने तीन दो दो वाक्य जो है अपने इस पाठ से हमने लिखवाए थे। और फिर हमने जो है सबसे पहले हमने जाना कि इत प्रत्यय का प्रयोग किस प्रकार से किया जाए। इत प्रत्यय यानी कि प्रत्यय किसे कहते हैं, हमने बताया कि प्रत्यय जो है शब्द के अंत में लगकर शब्द के अर्थ में परिवर्तन कर देता है, उसको प्रत्यय कहते हैं। और जो शब्द के प्रारंभ में लगता है, शुरू में लगता है, उसे हम क्या बोलते हैं, उपसर्ग बोलते हैं। तो इसके बारे में हमने जाना। फिर वचन बदलना, वचन बदलना यहाँ के, यहाँ पर हमने जो है तुम्हें बताया था कि एक बात आपने विशेष ध्यान देनी है। अगर प्रश्न में आया कि वचन बदलने है तो वचन बदलने में ऐसे भी आ सकता है कि बहुवचन दिए हुए हैं उसका एक वचन बनाना है, एक वचन दिया हुआ है तो बहुवचन बनाना है। अगर सिंपल आपको दिया हुआ है कि आप बहुवचन बनाइए तो आपने एक वचन, इसका मतलब है कि सिंपल है कि उसमें एक वचन ही दिया होगा तभी आपने बहुवचन बनाने है, है ना। तो यहाँ पर आपको प्रश्न को पढ़ने के बाद समझना है और उसके बाद आंसर देनी है। फिर नेक्स्ट आया था हमारे पास कि हमने शब्दों को हम कैसे बोलते हैं और सही वाक्यों में उसका वाक्य को सही करके लिखना था कि कई बार हम अपनी भाषा में बोलते हैं, हमारी अपनी लैंग्वेज होती है, हर जगह की अपनी बोली होती है, तो हम बोल देते हैं कि जैसे यहाँ पे उदाहरण दिया था कि मेरे को मत मारो, बड़ा अटपटा सा शब्द वाक्य लग रहा है ये कि मेरे को मत मारो, लेकिन हम इसको शुद्ध करके हमें इसे लिखना है तो हमने क्या लिखा कि मुझे मत मारो, है ना। तो ये हमने सीखा कि जो है भाषा को किस प्रकार से हमने शुद्ध करके लिखना है। फिर उसके बाद हमने विकल्पों के द्वारा, सही विकल्पों के द्वारा हमने वाक्य को भरना सीखा। उसके बाद हमने समान अर्थ वाले शब्दों के साथ हमने मिलान किया था कि शब्द के अर्थ बताने हैं। और उसके बाद रा के, रेफ की मात्रा के जो हमने दो दो शब्द लिखे थे, रेफ की मात्रा के बारे में बताया था मैंने कि पांच तरह की होती है। र को हमने ऊपर भी डालते हैं, पाँव में भी आता है, साइड में भी आता है, री की मात्रा आती है, है ना, और र।
दूसरा डबल र वाली मात्रा का भी लगता है। और फिर हमने वाक्य बनाने बताए थे कि हमने जो वाक्य बनाना है, शब्द का जो वाक्य बनाना है, वो बिल्कुल सरल वाक्य होना चाहिए, शुद्ध वाक्य में हमने उसको लिखना है, तभी जो है वाक्य अच्छा रहेगा और मार्क्स भी तभी पूरे आते हैं, क्योंकि जितना वाक्य जो है सरल होगा, सिंपल होगा, साधारण होगा, उसमें उतनी ही अशुद्धियाँ कम होंगी, है ना। तो हमें जो है वाक्य को शुद्ध अगर लिखना है तो हमें छोटे से छोटे वाक्य का प्रयोग करना चाहिए ताकि वो शुद्ध भी हो और अशुद्धि भी ना हो उसमें। अब आता है नेक्स्ट पेज पर आपका 48 पेज पर आ जाइए सब बच्चे। यहाँ पर प्रश्न नंबर 12 है, यहाँ पर एक पत्र दिया हुआ है जिसे हमने लिखना है। तो पहले हम पत्र के प्रश्न को पढ़ते हैं, उसको समझते हैं, फिर उसके बाद मैं बताती हूँ कि पत्र को किस प्रकार से हम जो है लिख सकते हैं। होली के त्योहार पर, होली के त्योहार पर मित्र को होली खेलने के लिए निमंत्रण देते हुए पत्र लिखे। निमंत्रण देना <coughs> यानी कि बुलावे के लिए कि तुम मेरे घर आओ, होली खेलेंगे हम, तो उसके लिए निमंत्रण बोलते हैं उसे। निमंत्रण देते हुए पत्र लिखना है। अब बच्चों एक चीज़ आपको मैं बताऊं कि पत्र जो है हमारे पास कई तरह के होते हैं। दो तरह के होते हैं, एक तो औपचारिक होते हैं, एक अनौपचारिक होता है। तो ये औपचारिक पत्र जो है, अनुप जो औपचारिक पत्रों में जो है इस प्रकार के, जैसे कि हम मित्र को लिख रहे हैं या फिर रिश्तेदार को लिख रहे हैं, दादा दादी को लिख रहे हैं, या अपने सखी को मिल लिख रहे हैं, या फिर अपने भाई को लिख रहे हैं, बहन को लिख रहे हैं। इसको लिखने से पहले हम जो है, पहले हम लिखने से पहले क्या बताते हैं, लिखते हैं कि हम कहाँ से लिख रहे हैं। अपना एड्रेस लिखना पड़ता हमें, बताना पड़ता है कि हम कहाँ से लिख रहे हैं पत्र को, और फिर कौन सी तिथि को लिख रहे हैं, है ना। और फिर उसके बाद जो है हम ये बताते हैं कि हमने जो है किसको हमने पत्र लिखना है। सहेली को लिख रहे हैं, अपनी सहेली का नाम लिखेंगे, प्रिय सहेली, और फिर उसके बाद हम नमस्कार भी करेंगे उसको। <coughs> फिर उसके बारे में हम जो है ये जो सारे हम ये लिखते हैं, जैसे कि हमने लिखा, अब जो हम ऐसे पत्र लिखते हैं उसमें हम घर का एड्रेस तो नहीं लिखते, क्योंकि हम स्कूल से लिख रहे हैं, परीक्षा भवन लिखेंगे, दिनांक लिखेंगे, फिर उसके बाद नाहन अपने जगह का नाम लिया, दिनांक लिखी, फिर अपनी सहेली का नाम लिखा, सहेली या दोस्त जो भी आपका है उसको नाम लिखा, फिर उसको नमस्कार की, फिर उसके बारे में ये सारे सारे हमने किस साइड पे लिखना है, लेफ्ट साइड के लिखने, पेज के लेफ्ट साइड पे लिखने, राइट साइड पे नहीं लिखना, पेज के लेफ्ट साइड पे लिखना है। और फिर जो है हमने सबसे पहली बात ये भूलना नहीं है कि नमस्कार भी ज़रूर करना है, क्योंकि हम किसी से मिलते हैं तो नमस्कार भी करते हैं, हैं सादर प्रणाम भी करते हैं, तो हमने नमस्कार करना है। फिर उसके बाद पत्र में जो है हम सबसे बड़ी बात यह होती है कि हम ये लिखते हैं कि हम आशा करते हैं कि तुम कैसे हो, पहले उनका हालचाल पूछेंगे, फिर अपना बताएंगे कुशल पूर्वक है, फिर हम जो है मुद्दे की बात पर आएंगे। जो प्रश्न में दिया हुआ है कि जैसे यहाँ पे होली खेलने के लिए निमंत्रण पत्र दिया है कि होली के बारे में बताएंगे, कि भाई होली आने वाली है परीक्षाएँ ख़त्म हो गई हैं, होली आने वाली है तो हम चाहते हैं कि हम दोनों आपस में मिलकर होली खेलें, है ना? और फिर जो है इसके लिए तुम मेरे घर आ जाना। तो ये सारी बातें हमने लिखने का एक जो है पत्र में कुछ भी जो आप किस तरह से आप होली मनाते हो, कैसे मनानी है आपने, अपना सारा प्रोग्राम जो है इस पत्र के द्वारा आपने अपने दोस्त को बताना है। और फिर जो है लास्ट में, जो लास्ट में आता है, जब पत्र आपने लिख लिया, फिर आप जो है बड़ों को, जो घर में बड़े हैं, उनके लिए भी नमस्कार बोलोगे, है ना? दादा दादी है, अंकल आंटी हैं, जो भी हैं, उनको नमस्कार बोलोगे, प्रणाम बोलोगे, है ना? चरण स्पर्श बोलोगे, फिर उसके बाद जो है बच्चे भी हैं वहाँ पे, बच्चों को प्यार भी बोलोगे। फिर आपने लास्ट में ये बताना है कि आप कौन हो, तुम्हारी सखी या दोस्त जो भी है, वो आपने अपना नाम जो है वहाँ पर लिखना है। और ये नाम आपने जो लिखना है वो भी कहाँ, किस साइड पे लिखना है? लेफ़्ट साइड पे लिखना है, दाएँ नहीं लिखना, बाएँ की साइड पे लिखना है, ठीक है? लेफ़्ट साइड पे। समझ में आई? अब जो है पत्र जो है आपको समझ आ गया कि किस प्रकार से पत्र को लिखा जाता है। ये लिखने का एक पैटर्न है और तो हमने इसी ढंग से लिखना है इसको। अगर हम इस ढंग से नहीं लेंगे, ऊपर के ये जो चार पंक्ति हैं, एक दो तीन चार पाँच पंक्तियाँ जो है हमने लेफ़्ट साइड पे लिखनी है और फिर हमने लेफ़्ट साइड से ही शुरू करना है पत्र को, है ना। और इनके मार्क्स जो है अलग से होते हैं, ऊपर के ये पांच पंक्तियों के, नीचे की दो पंक्तियों की जो है अलग से। जैसे अगर मान लो ये पत्र जो है पाँच नंबर का है तो टू मार्क्स जो हैं आपके ऊपर ही और नीचे के लिखने के। अगर आपने इसमें सही ढंग से कोमा लगाया, सही ढंग से लिखा है तो बिना बात में आपको टू नंबर आसानी से मिल जाते हैं। और ये जो बीच का मटेरियल है जो आपने लिखा है, है ना, इसके हमारे पास तीन नंबर होते हैं जो कि आप लिख सकते हैं। तो आपने पत्र को अपने लिखने का अभ्यास करना है। आप किसी भी अपने दोस्त को, दादा दादी को, नाना नानी को या फिर जो है अपनी बहन को, भाई को लिख सकते हो। लिख कर देखना रफ कॉपी में, और जिससे कि आपको अभ्यास हो जाएगा कि कैसे पत्र लिखते हैं, ठीक है। तो अब मैं इस बच्चे ने जो लिखा है, इस बच्चे का मैं पत्र को पढ़कर सुना रही हूँ। आपने लिखना भी है और अपनी अपनी भाषा अभ्यास में इसको लिख लेंगे आप। और इसमें थोड़ा बहुत अगर चेंज कर सकते हो तो कर लेना, आप अपने आप की मर्जी है बीच का जो भाग, लेकिन ऊपर नीचे का नहीं होगा। ऊपर नीचे नीचे में आपने अपना नाम लिखना है, ठीक है। और सहेली में भी आप अपनी सहेली का नाम या अपने दोस्त का नाम लिख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आप दो बदलाव आप अपनी इच्छा के अनुसार कर सकते हो, बीच में भी आप चेंज कर सकते हो, लेकिन लास्ट में आपने अपना नाम लिखना है, ये याद रखना आप। तो चलिए अब मैं आपको पढ़ के सुना रही हूँ इस बच्चे ने क्या लिखा है। परीक्षा भवन नाहन, दिनांक, जो दिनांक वही लिखेंगे जब आप पत्र लिख रहे हो। जैसे आज की है तो आज लिखेंगे पंद्रह दस 2020 है ना? प्रिय सहेली रजनी। अब इस बच्चे ने अपनी सहेली का नाम लिखा, आपने अपने लिखना है। नमस्कार। मुझे आशा है कि तुम्हारी परीक्षाएँ ख़त्म हो चुकी होंगी। आजकल क्या कर रही हो? क्या कर रहे हो या कर रही हो? होली का त्यौहार आने वाला है। मैं चाहती हूँ कि इस बार होली का त्यौहार हम दोनों मिलकर मनाएँ। तुम अपने माता पिता की आज्ञा लेकर मुझे बताना। हम होली का त्यौहार एक साथ आनंद से मनाएँगे और मस्ती करेंगे। मैंने होली की सभी तैयारियाँ भी कर ली हैं। अंकल आंटी को मेरा प्रणाम कहना। तुम्हारी सखी नाम यशिका राणा। अब ये बच्चे ने अपना नाम लिखा है, आपने अपना नाम लिखना है, बताया ना मैंने। तो आपको इस चीज़ का ध्यान होना चाहिए कि ऊपर की और नीचे की पंक्ति जो है थोड़ा सा इसमें बदलाव करना है। सखी का नाम, अपना नाम और जो है आपने दिनांक, ठीक है। तो बच्चों इस प्रकार से आप जो है पत्र लिखेंगे और इसका अभ्यास करेंगे। तो फिर बच्चों कल फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार बच्चों।